नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। 20 नवंबर उत्पन्ना एकादशी बना दुर्लभ महासंयोग महा एकादशी। तुलसी जी पर चढ़ा दें यह एक चीज, चमक जाएगा आपका भाग्य, आपकी सात पुश्ते रुपए पैसों में करेगी राज। दोस्तों, मार्गशीर्ष के कृष्ण पक्ष की एकादशी को उत्पन्ना एकादशी के नाम से जाना जाता है। इसी दिन देवी एकादशी का प्रागट्य हुआ था। इसी दिन को एकादशी जयंती भी मनाई जाती है। वार्षिक उपवास रखने का संकल्प लेने वाले भक्त उत्पन्ना एकादशी से ही एकादशी व्रत की शुरुआत करते हैं। सभी एकादशी व्रत देवी एकादशी को समर्पित है, जो भगवान विष्णु जी के शक्तियों में से एक है। ऐसा माना जाता है कि एकादशी का जन्म भगवान विष्णु जी का वध करने वाले राक्षस मुरु का निवास करने के लिए भगवान विष्णु जी के देह से ही प्रकट हुआ था। यानी कि इस राक्षस का भगवान विष्णु जी जब वध करने के लिए यानी कि उद्धत हुए, तब देवी माँ का प्रकट हुआ और भगवान विष्णु जी के देह से इनकी उत्पत्ति हुई। इसीलिए इस दिन भगवान विष्णु जी के भक्त उनका आशीर्वाद लेने के लिए एकादशी का व्रत करते हैं। देवी एकादशी भगवान विष्णु जी के सुरक्षात्मक शक्तियों में से एक हैं। इसी दिन देवी एकादशी उत्पन्न हुई थी, इसलिए इस एकादशी को उत्पन्ना एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस एकादशी का व्रत करने से अश्वमेध यज्ञ और तीर्थों में स्नान करने का पुण्य फल प्राप्त होता है। उत्पन्ना एकादशी का व्रत करने से कई जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। यह एकादशी आरोग्य, संतान प्राप्ति, मोक्ष, धन, वैभव के लिए किया जाने वाला व्रत है। इसी दिन से एकादशी उपवास की उत्पत्ति हुई थी। दोस्तों, इस बार उत्पन्ना एकादशी का व्रत 30 नवंबर यानी कि 20 नवंबर 20 नवंबर दिन यानी कि रविवार को रखा जाएगा। इस बार यानी साल 2022 में 20 नवंबर दिन रविवार को यह एकादशी का व्रत रखा जाएगा। आज के दिन यानी कि आज के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की भी पूजा जरूर करें और इस दिन उत्पन्ना माता की भी जरूर पूजा करें। आज की इस वीडियो में हम आपको इस उत्पन्ना एकादशी के दिन इस शुभ संयोग पर भगवान श्री हरिविष्णु और माता लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। क्योंकि दोस्तों, इस बार यह उत्पन्ना एकादशी 20 नवंबर दिन रविवार को पड़ रही है और अद्भुत शुभ संयोग में पड़ रही है। तो इस उपाय को करने के लिए भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी कृपा से धन संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। इसलिए आप ये उपाय जरूर करें। भगवान विष्णु की कृपा से कष्टों से भी छुटकारा मिलेगा।
दोस्तों, इस उपाय को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारे इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें। तो आइए दोस्तों, जानते हैं इस उपाय के बारे में। उपाय करने के लिए आप एकादशी के दिन स्नान करें, स्वच्छ वस्त्र धारण करें। आज के दिन पीले रंग के वस्त्र पहने, फिर आप अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएँ। आपके मंदिर में अगर भगवान विष्णु जी की प्रतिमा है तो उन्हें पंचामृत से स्नान करें। पंचामृत यानी पानी, दूध, दही, घी, शहद, यानी कि आपको दूध, दही, घी, शहद, मिश्री, शक्कर घोल बना लेना है। भगवान विष्णु जी, माँ लक्ष्मी जी को स्नान करें, लड्डू गोपाल को स्नान करें, फिर स्वच्छ जल से स्नान कराने के बाद आप भगवान जी का श्रृंगार करें। अब आप एक शुद्ध घी का दीपक जलाएँ और सुगंधित अगरबत्ती अवश्य ही जलाएँ। इसके बाद भगवान श्री गणेश जी को प्रणाम करें, भगवान विष्णु जी को प्रणाम करें और माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें। फिर आप क्या करें, व्रत करने का संकल्प भी रख सकते हैं और यथायोग संभव दान करें। फिर आप भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करने के बाद आप एक लोटा ले लें, तांबे के लोटे में शुद्ध जल भर लें। शुद्ध जल भरने के बाद इस लोटे में एक चुटकी आप हल्दी डाल दें और आप यानी कि इसमें थोड़ी सी मिश्री डाल दें या फिर शक्कर डाल दें और फिर आप इस जल को ले जाकर आप तुलसी जी के सामने खड़े हो जाएँ और तुलसी जी से प्रार्थना करें। तुलसी जी से अपनी मनोकामना बोलते हुए इस जल को तुलसी जी पर चढ़ा दें और तीन बार तुलसी जी की परिक्रमा करें और फिर तुलसी जी के नीचे एक शुद्ध घी का दीपक जलाएं। दोस्तों, ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं माँ तुलसी कृपा से प्राप्त होगी, माँ लक्ष्मी कृपा से प्राप्त होगी। तुलसी तो सभी लगाते हैं, तुलसी सभी के घरों में होती है। तुलसी में माता लक्ष्मी जी का वास होता है। खासकर एकादशी के दिन तुलसी जी की पूजा करने से अश्वमेध यज्ञ के बराबर फल मिलता है। सभी पाप दोष नष्ट हो जाते हैं। भगवान विष्णु जी की कृपा बरसती है, कार्य में प्रसिद्धि प्राप्त होती है, लगातार आमदनी बढ़ती है। दोस्तों, इस दिन आप तुलसी जी की विधि विधान से पूजा करें, उनके नीचे दीपक जलाएं, उन्हें एक लोटा जल जरूर चढ़ाएं और खासकर एक अगला प्रयोग और करें। आप क्या करें, एक लाल चुनरी ले लें, उसमें आप पांच हल्दी की गांठ, एक रुपये का सिक्का, दो इलायची, दो लौंग, दो सुपारी रखकर तुलसी जी पर बांध दें अपनी मनोकामना बोलते हुए। पहले खड़े हो जाइए, फिर अपनी मनोकामना बोलिए, फिर आप तुलसी जी पर ये बांध दें, यानी तुलसी जी पर बांध दें और या फिर तुलसी जी पर चढ़ा दें। जैसे कि आपने एक लाल कपड़ा ले लिया है या पीला कपड़ा या फिर चुनरी, उसमें आप दो सुपारी, लौंग, इलायची, एक रुपये का सिक्का, पांच हल्दी की गांठ लेकर तुलसी जी पर आप चढ़ा दें, गठरी गठरी बांध के चढ़ा दें। अपनी मनोकामना बोलते हुए आप देखेंगे कि 24 घंटे के अंदर ही आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। सुख समृद्धि बढ़ेगी, धन वैभव बढ़ेगा, कार्य में प्रसिद्धि प्राप्त होगी, हर कार्य आसानी से बनता चला जाएगा। जो कुछ भी कार्य अधूरे थे, पेंडिंग थे, वो आसानी से पूरे हो जाएंगे। जीवन में धन, मान, सम्मान, लाभ सब कुछ प्राप्त होगा। कार्यों में प्रसिद्धि प्राप्त होगी, हर कार्य आसानी से पूरा होगा।
तो इस प्रकार से आप तुलसी जी की पूजा आराधना ज़रूर करें, लेकिन खासकर इस दिन एक लोटा जल ज़रूर चढ़ाएँ, इससे भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। तुलसी जी की पूजा एकादशी के दिन करने से संपूर्ण फल का लाभ होता है। तुलसी जी भी इस दिन आप घर में लगा सकते हैं। तुलसी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए तुलसी जी पर आप पाँच हल्दी की गांठ और एक रुपये का सिक्का चढ़ा दे, बाद में इसे धन के स्थान पर रख दे। धन कभी खत्म ही नहीं होगा। आने वाली सात पुश्ते तक, सात पीढ़ियों तक धन की कमी महसूस नहीं होगी। तो अगर आप चाहते हैं कि धन की कमी महसूस ना हो तो तुलसी जी पर एक लोटा जल ज़रूर चढ़ा दें। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।